जय हिंद बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन लागतों के बारे में। तो आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा ये हम आठवां चैप्टर आज शुरू करेंगे, उत्पादन लागतें। तो इसमें जो अलग अलग तरह की लागतों के बारे में आज हम जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन लागतें, ये हमारा +2 Micro का आठवां चैप्टर आज हम शुरू कर रहे हैं और ये पहला वीडियो 8.1 इसका नंबर रहेगा और टोटल Syllabus का वीडियो हमारा 47। तो लागतें क्या होती है? To produce goods and services, every firm uses factors of production like labor, capital, enterprises, raw material and intermediate goods, etc. All these are called inputs. So payments to all these inputs are called cost. प्रत्येक फर्म क्या करती है, वस्तु सेवा का उत्पादन करते समय उत्पादन के साधनों जैसे भूमि, पूंजी, श्रम, उद्यमी, कच्चा माल, मध्यवर्ती वस्तुओं आदि का प्रयोग करती है, जिन्हें हम इनपुट या आगत कहते हैं। और इन सब को किए गए व्यय को ही हम प्रोडक्शन कॉस्ट कहते हैं। Payments to all inputs is called cost. अब जब हम पढ़ते हैं कॉस्ट जो इतनी कितनी तरह की है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शंस, तो आज हम ये जो पांच तरह की इसके बारे में जानेंगे। पहला हम पढ़ेंगे Real Cost क्या होती है, वास्तविक लागत। दूसरा हम समझेंगे आज Opportunity Cost, अवसर लागत के बारे में। तीसरा Explicit Cost, स्पष्ट लागतों के बारे में। चौथा Implicit Cost, निहित लागतें। और पांचवा हम जानेंगे मॉनेटरी कॉस्ट, मौद्रिक लागतें क्या होती है। ये आगे तीन तरह की है, कुल लागत, टोटल कॉस्ट, एवरेज कॉस्ट, औसत लागत और मार्जिनल कॉस्ट, मौद्रिक लागत। ये विस्तृत विषय है, ये आगे हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। अभी सिर्फ इन सब की परिभाषाएं, ये प्यारे बच्चों एक नंबर या दो नंबर की डेफिनेशन के क्वेश्चन सीरीज में आती है, एक एक नंबर के या मैक्सिमम एक नंबर में, कभी दो नंबर में भी आ जाता है। तो इसको समझते हैं पहले। नंबर एक, Real Cost या वास्तविक लागत क्या होती है। Real cost refers to the pain, discomforts and disutility involve in supplying the factor services by the by their owners. अर्थात क्या है, वास्तविक लागत वह लागत है जो उत्पादन के साधनों के स्वामियों द्वारा उनकी सेवाओं की पूर्ति करने में उनको कष्ट, दुख, परेशानी आदि के रूप में उठानी पड़ती है। जो कोई भी वस्तु का सेवाओं का उत्पादन करना इतना सरल नहीं है। उत्पादन के साधनों को जोड़ना, फिर जाके उत्पादन करना, ये बहुत मैनेजमेंट करना, इसमें बहुत परेशानी, दुख और कष्ट उद्यमी झेलता है। ये वैसे भाव का धारणा भी हम इसको कहते हैं, सब्जेक्टिव है। मीन्स ज़रूरी नहीं है सबको बहुत अधिक होती होगी, कोई परेशानी कम भी लेता है, उत्पादन के ज़्यादा मस्त होकर काम करता है, कोई बहुत छोटी सी छोटी बातों की टेंशन लेता है तो वो उसकी Real Cost बढ़ जाती होगी। अर्थात मतलब आप हर उद्यमी टेंशन कोई कम लेता है कि वर्कर आ रहे हैं, काम कर रहे हैं, रॉ मटेरियल आया नहीं आया, उत्पादन बिका नहीं बिका, तो ये सारी परेशानी जो प्रोडक्शन ड्यूरिंग प्रोडक्शन प्रोसेस वो झेलता है, दुख परेशानी, ये किसी को कम ज़्यादा ये उसके इस पर निर्भर करती है, वो हमारी किस में आ जाएगी, Real cost, वास्तविक लागत। एक्चुअली इसको एक्यूरेट मापना जो है वो मुश्किल है, क्योंकि तभी ये सब्जेक्टिव या भागवत धारणा में इसको कहते हैं, कम ज़्यादा उसके आदमी के नेचर के हिसाब से ही रहती है। दूसरा हम समझते हैं Opportunity Cost, अवसर लागत। इसके बारे में हमने पहले वीडियो में भी समझा है डिटेल में। अब इसे हम एक नंबर की डेफिनेशन के लिए इसको जानेंगे। What is opportunity cost? Opportunity cost of factors refers to its value in its next best alternative uses. अर्थात अवसर लागत क्या है? Opportunity Cost, अवसर लागत से अभिप्राय दूसरे सर्वश्रेष्ठ वैकल्पिक प्रयोग में, में उनके मूल्य से है। अर्थात जो हम त्याग करते हैं सेकंड बेस्ट, मतलब जैसे जब एक वस्तु में फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का हम प्रयोग कर रहे होते हैं उत्पादन में, तो अन्य वस्तुओं के उत्पादन की मात्रा का हम त्याग करते हैं। जब आप एक चीज़ का उत्पादन कर रहे होंगे तो बाकियों का नहीं कर पाएंगे, उसका त्याग करना पड़ेगा। मान लेते हैं जैसे एक खेत श्रमिक के पास एक, किसान के पास एक खेत है, वो अगर इसमें वीट लगाता है, गेहूं का उत्पादन करता है, तो वो अगर उसके पास दस हज़ार मूल्य के बराबर वो गेहूं का उत्पादन करता है। दूसरा विकल्प उसके पास है, यदि वो चावल की खेती करता है, राइस उगाता है, तो वो उसको बारह हज़ार रुपये का उत्पादन इसमें वो कर सकता है। तो जाहिर सी बात है वो अधिक वाले पे प्रेफर करेगा। इसका मतलब है यदि वो चावल की खेती करता है तो बारह हज़ार रुपये उसको आमदनी होने की संभावना है, लेकिन वो त्याग किसका कर रहा है, जो गेहूं के रूप में वो दस हज़ार का कर रहा है। तो ये सर्वश्रेष्ठ विकल्प इससे पहले वाला क्या था, हो सकता है तीसरी अगर वो मटर लगाने के बारे में सोचे तो हो सकता है वो पंद्रह हज़ार रुपये उसकी आय होने की संभावना, तो अब अवसर लागत दूसरा बेस्ट शायद ये चावल रहे। जैसे आप एक वर्कर है, अगर दुकान में काम कर रहा है तो उसको दस हज़ार रुपये तनख्वाह मिल रही है। दूसरा अगर वहाँ पे उसको ऑप्शन और मिलती है किसी शोरूम में काम करने की, वहाँ उसको बारह हज़ार रुपये मिलती है, तो अब ये दस हज़ार जो है दुकान वाला उसको अवसर लागत होती है। बैंक में कहीं उसको और बढ़िया नौकरी मिलती है पंद्रह हज़ार वाली, तो वो बारह हज़ार की छोड़ के पंद्रह हज़ार वाली करेगा, ये बारह हज़ार उसका सेकंड बेस्ट हो जाएगा, ये उसकी अवसर लागत होगी जो वो मिस करेगा। उसके बाद अगला हम समझते हैं तीसरा, वो है Explicit Cost, जिसको हम कहते हैं स्पष्ट लागतें। बिल्कुल स्पष्ट है, ये क्या है? Explicit cost are those cost which firms makes to outsider for their goods and services. अर्थात एक फर्म द्वारा किए जाने वाले वे सब खर्चे जिनका भुगतान वो दूसरों के लिए करती है, वेजेस के रूप में, रेंट के रूप में, रॉ मटेरियल की पेमेंट, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आदि, मतलब जिसका भुगतान उस फर्म दूसरी फर्मों को, उस मालिक या उद्यमी को करना पड़ेगा। वो आपने मजदूर से काम ले रहे हैं आप, तो उनको पेमेंट करनी पड़ेगी, आपने पैसा लिया है तो ब्याज भी दोगे आप, रॉ मटेरियल आप यूज़ कर रहे हो प्रोडक्शन के लिए तो उनकी पेमेंट आप दूसरों को कर रहे हो, ट्रांसपोर्टेशन आदि जिसका भुगतान आपने दूसरों को करना है वो हमारी आ जाती है स्पष्ट लागतें। उसके बाद हमारा चौथा आ जाता है Implicit Cost, जिसको हम कहते हैं निहित लागतें। निहित लागतें क्या है? Implicit cost are cost of self owned and self employed resources, मतलब स्वयं के स्वामित्व एवं स्वयं द्वारा लगाए गए साधनों की लागत है। जो आप खुद का पैसा, खुद के साधन, खुद की बिल्डिंग या खुद का कुछ यूज़ कर रहे हो, खुद का श्रम यूज़ कर रहे हो, वो हमारी किस में आ जाती है? Implicit Cost. मान लेते हैं जैसे एक व्यक्ति जो है अपनी बिल्डिंग बना करके उसमें विद्यालय खोल देते हैं, अब वो खुद ही उसमें प्रधानाचार्य है, एक विषय भी पढ़ा रहे हैं, तो अर्थात वो कई काम खुद कर रहे हैं। वो खुद की लग नहीं रहा उनको कि अपनी बिल्डिंग को यदि किसी दूसरे को किराए पे देते तो उससे पैसा मिलता, या किसी दूसरे की बिल्डिंग में स्कूल खोलते तो उनका किराया वो देते, खुद प्रिंसिपल है किसी दूसरे को रखते उनको पेमेंट देते, या किसी दूसरे विद्यालय में वो एज प्रिंसिपल काम करते तो वहाँ से तनख्वाह लेते, एक सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं तो उसकी पेमेंट तनख्वाह लेते। तो ये सारी जो खुद के पैसे, खुद के संसाधन, खुद के श्रम जो वो पेमेंट के रूप में मेजर नहीं होती है, लेकिन क्या है क्योंकि वो खुद का एज ए प्रॉफिट उद्यमी वो क्या ले रहा है क्योंकि मेरा ही पैसा है, वो सारी हमारी क्या, क्या कहलाती है? निहित लागतें, खुद के साधन, खुद के पैसे, खुद के श्रम की लागत। उसके बाद पांचवा हमारा आ जाता है इसमें मनी कॉस्ट या मॉनेटरी कॉस्ट, इसमें को कहते हैं। Monetary cost of product producing a certain output of a commodity is the sum of all the payments to the factors of production engaged in the production of the of that commodity। अर्थात किसी वस्तु की एक निश्चित मात्रा का उत्पादन करने के लिए उत्पादन के साधनों को समस्त मौद्रिक भुगतान जो करना पड़ता है उसको मौद्रिक लागत हम कहते हैं। सारी पेमेंट शुरू से लेकर लास्ट तक कोई वस्तु का उत्पादन उद्यमी कर रहा है वो सारी कॉस्ट हम मॉनेटरी कॉस्ट में पढ़ेंगे। जैसे इसमें हम मजदूरी कह सकते हैं, वेजेस, रेंट कह सकते हैं, इंटरेस्ट कह सकते हैं, नॉर्मल प्रॉफिट मान सकते हैं, रॉ मटेरियल की कॉस्ट वो कर रहा है, बिजली का बिल हो गया आपका, डेप्रिसिएशन हो, हो जाएगी, घिसावट है, विज्ञापन खर्च पर खर्चा, एडवर्टीजमेंट है, इंश्योरेंस पर, बीमा आदि पर खर्चा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, ये नौ दस बहुत से कारण अन्य हो सकते हैं और अन्य खर्चे हैं जो वो करता है, मीट आउट करता है, वो हमारा मॉनेटरी कॉस्ट के अंदर हम पढ़ेंगे। विस्तार से समझने के लिए ये पूरा चैप्टर इससे आगे चलेगा। इसमें हम तीन चीज़ें पढ़ते हैं, तीन तरह की ये टोटल कॉस्ट कुल लागत टीसी, दूसरी हम पढ़ेंगे एसी एवरेज कॉस्ट, और तीसरी हम पढ़ेंगे एमसी मार्जिनल कॉस्ट। ये अगले अड़तालीस और उनचास पचास वीडियो में हम इसको समझेंगे। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वन्देमातरम।